Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं RIMC यानी कि राष्ट्रीय इंडियन Military कॉलेज देहरादून के बारे में, और स्पेशली इसके जून 2024 में जो होने वाला एंट्रेंस एग्जाम है उसके विषय में जानेंगे। इसके थ्रू कहाँ एडमिशन मिलता है, कैसे एडमिशन मिलता है, सिलेबस क्या होता है, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या होना चाहिए ताकि आप इसमें एलिजिबल हो सकें, एंड लॉट मोर जो आपको कहीं पे भी एंट्रेंस एग्जाम्स में पार्टिसिपेट करने से पहले जानना चाहिए। वही सारे इन्फॉर्मेशंस आप सभी के लिए मैं रेगुलर बेसिस पर लेकर आता हूं। तो अगर आप इन सभी को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि टाइमली आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकें। तो चलिए सबसे पहले मैं आप सभी को इन्फॉर्म करना चाहता हूं राष्ट्रीय इंडियन Military कॉलेज देहरादून के विषय में। बेसिकली ये एक ए एस्टैब्लिशमेंट का एडमिनिस्ट्रेटिव स्कूल है जो कि आर्मी ट्रेनिंग कमांड के थ्रू फंक्शन करता है, जो कि डायरेक्टली डिफेंस मिनिस्ट्री इसे मैनेज कर रही होती है। तो आप समझ सकते हैं कि एनडीए की preparation करना और डिफेंस मिनिस्ट्री अगर मैनेज करे किसी स्कूल को तो वो आपके लिए कितना बेस्ट हो सकता है, उसका आपको अंदाजा यहीं से लग चुका है। अब थोड़ा सा स्कूल के बारे में इन्फॉर्म करूं तो ये स्कूल अपने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, इतना ही नहीं को करिकुलर एक्टिविटीज, चाहे वो हॉर्स राइडिंग हो, चाहे वो स्विमिंग हो, चाहे वो कुछ भी जो आपको अपने ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए चाहिए, वो सारी की सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल करवाता है। इनके पास एक ह्यूज इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है जहाँ पे एक लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को ये ट्रेन करते हैं और उन्हीं लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा अटेंशन एंड फोकस ये अपने यहाँ पे देते हैं। ऐसा नहीं होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का यहाँ पे एडमिशन हो जाए और उनका टेक केयर नहीं कर रहे हों। ये एक लिमिटेड बैच रखते हैं और उसी लिमिटेड बैच को मैक्सिमम फैसिलिटीज़ अवेलेबल करवाने के लिए जाने जाते हैं। सो, ये जो इंस्टीट्यूट है वो RIMC dehradun में स्टैब्लिश्ड है। अगर आप चाहते हैं कि अपने बच्चे का इसमें एडमिशन करें तो कुछ चीज़ें आपको जान लेना आवश्यक है। तो चलिए वही सारे इंपॉर्टेंट थिंग्स को यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले उन्हें देखें, उससे पहले मैं आप सभी को इन्फॉर्म करना चाहूँगा हमारे तरफ से RIMC, RMS, Sainik school, Navodaya Vidyalaya जैसे वेरियस एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए Online Classes अवेलेबल है। अगर आप हमारे साथ जुड़कर live class के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो 7737653468 पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं।
सो, सबसे फर्स्ट यहाँ पे आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जान लेना ज़रूरी है कि आप कब इसमें एलिजिबल हो जाएंगे। तो देखिए दो टाइप के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। पहला होता है आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और सेकंड होता है आपका एज फैक्टर। सो सबसे पहले एजुकेशनल क्राइटेरिया को अगर देखें तो इनका क्लियर कट कहना है कि जो एंट्रेंस एग्जाम तो आपका जून में होने वाला है। तो देखिए एग्जाम तो कब होगा, जून 2024 में, लेकिन आपको एडमिशन कब मिलने वाला है, तो एडमिशन मिलने वाला है जनवरी 2025 में। क्यों होता है ऐसा कि आप जून में पेपर दे रहे हैं और दिसंबर के बाद जनवरी में अगले साल आपको एडमिशन मिल रहा होता है, तो इनका प्रोसेस थोड़ा सा लेंदी है। फर्स्ट आप रिटन पेपर देंगे, देन आफ्टर आपका इंटरव्यू होगा, देन आफ्टर आपका मेडिकल होगा, उसके बाद यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलता है। तो प्रोसेस थोड़ा लेंदी होता है। एग्जाम आपने जून 24 में दिया है, जबकि एडमिशन आपको यहाँ पे जनवरी 25 में अवेलेबल करवाया जाएगा। तो सारी क्राइटेरिया जनवरी 25 के अकॉर्डिंग आपको डिसाइड करनी है। जैसे कि इन्होंने ये स्पेसिफाई किया है कि जनवरी 2025 में जब आप एंट्रेंस में पार्टिसिपेट करेंगे उस टाइम आप या तो क्लास सेवेंथ में पढ़ रहे हो या फिर आप क्लास सेवेंथ को क्वालिफाई कर चुके हो। तो कई पेरेंट्स के लिए ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होगा, क्लियर करता हूँ। लाइक फॉर एन एग्जाम्पल अगर मैं बात कर रहा हूँ अप्रैल 2024 की, जैसा कि आप सभी जानते हैं अप्रैल 2024 से नए सेशन स्टार्ट हो जाते हैं। कई जगह पे जो स्टेट बोर्ड है वहां पे जून के बाद नए सेशन स्टार्ट होते हैं। तो ये मान के चलिए कि अप्रैल 24 के बाद अगर आपका बच्चा अभी क्लास सिक्स्थ में पढ़ रहा हो तो क्या वो क्या वो वहां पे जनवरी 25 में सेवेंथ में आ जाएगा? तो आप कहेंगे सर नहीं आएगा। तो इसका मतलब है ये बच्चा एलिजिबल नहीं है। तो एलिजिबल कौन है? ऐसा बच्चा जो अप्रैल 24 में सेवेंथ में एंट्रेंस ले लेता है, वो बच्चा यहाँ पे इसके लिए एलिजिबल हो जाता है। अब ये तो था फर्स्ट क्राइटेरिया। सेकंड क्राइटेरिया क्या था? सेकंड क्राइटेरिया इन्होंने बोला है कि शुड हैव पास्ड, या तो सेवेंथ लर्निंग हो या फिर क्वालिफाइड हो। अब क्वालिफाइड के सीन में यहाँ पे मान सकते हैं कि एट्थ में आ गया हो बच्चा तो भी तो एलिजिबल होगा। तो ऐसे में आप ये ध्यान रखिए अप्रैल 24 के बाद अगर आपका बच्चा सेवेंथ क्लास में आ जाता है तो वो एलिजिबल है। और क्लियर करता हूँ, अभी आप जो वीडियो देख रहे हैं फरवरी में मैंने इसे अपलोड किया है, तो फरवरी में अगर आपका बच्चा सिक्स्थ में पढ़ रहा है 2024 में तो भी आपका बच्चा एलिजिबल है। क्यों एलिजिबल है? क्योंकि वो अप्रैल के बाद वाले सेशन में सेवेंथ में आ जाएगा और जब एडमिशन जनवरी में मिलता है तो उस टाइम पे वो बच्चा सेवेंथ में स्टडिंग होगा, जो कि फर्स्ट क्राइटेरिया में है।
अगर आपका बच्चा अभी क्लास सेवेंथ में पढ़ रहा है और अप्रैल के बाद वाले सेशन में क्लास एट्थ में आ जाएगा तो भी एलिजिबल है। क्यों? सेकंड क्राइटेरिया क्या है? Should have pass class seventh, तो दोनों में ही आपका बच्चा एलिजिबल है। इन शॉर्ट समराइज अगर मैं करूं तो क्या कह सकता हूं, अगर आपका बच्चा अभी फरवरी में 2024 में क्लास सिक्स में पढ़ रहा है तो एलिजिबल है। नेक्स्ट थिंग, अगर आपका बच्चा अप्रैल 2024 में जो नया सेशन स्टार्ट होता है उस नए सेशन में बच्चा आपका क्लास सेवेंथ में आ रहा है तो भी वो इसके लिए एलिजिबल हो जाता है। ये दोनों चीज क्लियर है आपके लिए। फिर भी डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए या फिर मेरे नंबर 7737653468 पर भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सेकंड थिंग, सेकंड थिंग होता है एज रिलेटेड क्राइटेरिया। अब एज रिलेटेड क्राइटेरिया की अगर बात करूं तो इन्होंने कहा है कि आपका बच्चा साढ़े ग्यारह से तेरह साल का होना चाहिए। अब वही वाली बात है, आज की डेट पे कैलकुलेट मत करना, कब कैलकुलेट करना है? जिस दिन एडमिशन मिलता है। तो एडमिशन कब मिलेगा? फर्स्ट ऑफ जनवरी 2025। तो फर्स्ट जैन 25 में आपका बच्चा साढ़े ग्यारह से तेरह साल का होना चाहिए। अब ये कैलकुलेशन भी टिपिकल हो गई है, तो चलिए उसको और इजी करता हूँ। यहाँ पे अगर आपका बच्चा सेकेंड ऑफ जनवरी 2012 से लेकर फर्स्ट जुलाई 2013 के बीच में उसका बर्थ है तो वो इसके लिए एलिजिबल है। दोबारा रिपीट करूंगा, अगर आपके बच्चे का डेट ऑफ बर्थ सेकेंड जनवरी 2012 से लेकर फर्स्ट ऑफ जुलाई 2013 के बीच में है तो वो इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए एलिजिबल है। आप आसानी से इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हालांकि ये एक टेंटेटिव आइडिया है प्रीवियस नोटिफिकेशंस के अकॉर्डिंग। एग्जैक्ट डेट्स के लिए आपको नोटिफिकेशन चेक कर लेना चाहिए। नोटिफिकेशन यूजुअली फरवरी के एंडिंग पार्ट तक आ जाता है, तो उसे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, ताकि जब भी नोटिफिकेशन इशू हो आपको कंप्लीट डिटेल्स वहां पे अवेलेबल करवाई जा सके। तो ये था आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब बात करते हैं एग्जाम में स्टेप्स क्या-क्या है, प्रोसेस क्या-क्या है। तो देखो, आपका एग्जाम तीन चरणों में चलता है। First written, second voice voice यानी कि इंटरव्यू, और थर्ड फेज होता है आपका मेडिकल टेस्ट। तो सबसे फर्स्ट थिंग रिटन टेस्ट, जिसको अभी आपको काउंटर करना है, जून 24 में होने वाला है। तो रिटन टेस्ट में क्या होगा वो देख लेते हैं। देखिए, रिटन टेस्ट में तीन सब्जेक्ट पूछे जाते हैं। फर्स्ट होता है इंग्लिश, सेकंड होता है मैथमेटिक्स और थर्ड होता है जनरल नॉलेज। अब यहाँ पे ना एक कंफ्यूजन दूर कर दूं, अभी तक आप लोगों ने या तो Military स्कूल का एंट्रेंस दिया होगा, या फिर आपने क्या किया होगा, Sainik स्कूल का या नवोदय का एंट्रेंस दिया होगा। उन सभी का पेपर एमसीक्यू बेस्ड होता है, लेकिन RIMC का पेपर एमसीक्यू बेस्ड नहीं होता है। अब अगर ये RIMC का पेपर एमसीक्यू बेस्ड नहीं है, मतलब रिटर्न होगा, आपको सारे क्वेश्चंस को उसी शीट में सॉल्व करके सबमिट करना होगा। First thing. Second thing, English जो है वहां पे 125 मार्क्स का आपको दिख रहा है, ये थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। फर्स्ट पार्ट में आप कह सकते हैं कि आपके पास ग्रामर होगा, सेकंड पार्ट में आप कह सकते हैं कि वोकैब रिलेटेड चीज़ें ग्रामर के साथ मिलके ही आ जाती हैं, या राइटिंग पार्ट आप यहाँ पे कह सकते हैं जिसमें ऐसे लेटर्स, आर्टिकल्स वगैरह होते हैं। एंड थर्ड पार्ट होता है आपका कॉम्प्रीहेंशन। तो कॉम्प्रीहेंशन के अंदर क्या होता है, इवन आपको पैसेजेस वगैरह दिए होते हैं, उसे पढ़ना होता है, उनके आंसर्स देने होते हैं, समराइज करना होता है एंड ऑल आपको वहाँ पे फुलफिल करना होता है। तो ये तो होता है इंग्लिश का पेपर। सेकेंड थिंग आपका Mathematics का पेपर। Mathematics का 200 मार्क्स का पेपर भी टू पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, part A and part B, जहाँ पे वेरियस मार्किंग्स के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करने होते हैं। जनरल नॉलेज का पेपर क्वाइट इजी होता है क्योंकि यहाँ पे ऑप्शंस या फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चंस होते हैं, तो आप आसानी से कर सकते हैं। 75 मार्क्स का होता है। अब यहाँ पे इसकी टिपिकलिटी भी आपको समझनी चाहिए। अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे प्रीवियस रिजल्ट देख लेंगे तो किसी भी स्टेट में से अगर किसी भी स्टेट में से अगर 400 टू 500 स्टूडेंट ने अप्लाई किया है, ठीक है, किसी भी स्टेट में से 400 टू 500 स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है और आप जानते हैं सिलेक्शन 1 या 2 का होना है। कितनी सीट्स है उसका वीडियो भी चैनल पे आपको मिल जाएगा, किस स्टेट के लिए कितनी सीट्स रिजर्व्ड है वो भी आप वहां पे चेक कर सकते हैं। तो इतने लोगों ने अप्लाई किया और इतने लोगों में से सिलेक्ट की बात तो बाद में करेंगे, अभी सिर्फ क्वालिफाई की बात कर रहे हैं, ठीक। किसके लिए क्वालिफाई? इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई। मैक्स टू मैक्स अगर आप देखोगे ना, 3 टू 7 स्टूडेंट होते हैं जो रिटन एग्जाम को क्लियर करते हैं। ये एग्जाम उतना टफ होता है। अब उतना टफ कैसे होता है भैया? अभी आपका बच्चा पढ़ रहा है क्लास सेवेंथ में, लेकिन इसका जो एंट्रेंस होता है ना, वो मैं कह सकता हूँ टेन प्लस टू लेवल का एंट्रेंस पेपर यहाँ पे सेट किया जाता है, क्योंकि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चों को ही ये सिलेक्ट करते हैं। नॉर्मल एंड एवरेज स्टूडेंट यहाँ पे सिलेक्ट होना ना के बराबर हो जाता है। आप सुपर ब्रिलियंट हैं, आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग हैं, तो ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो आपको इस लेवल तक प्रिपेयर करने के लिए अपने आप को डिटरमाइंड रखना है कि हाँ मैं कर सकता हूँ, तो ही आप यहाँ पे क्वालिफाई करेंगे। अब क्वालिफाई करने का मतलब इन ईच सब्जेक्ट 50% मार्क्स अगर आप ले आते हैं, आप क्वालिफाई हो चुके हैं।
एंड अगर प्रीवियस रिकॉर्ड कहूँ, अगर किसी बच्चे के 50% एंड अबव आ गए ना, वो डायरेक्टली सिलेक्ट है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टेट्स होते हैं जहाँ पे बच्चे क्वालिफाई भी नहीं करते, ज़ीरो रिजल्ट होता है वहाँ पे। तो ऐसे क्राइटेरिया में आपको इसके लिए थोड़ी अच्छी मेहनत करने की ज़रूरत है। और अगर आप क्वालिफाई होते हैं देन आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे, मेडिकल के लिए जाएंगे और फाइनली आपको RIMC में ज्वाइनिंग मिल जाएगा। तो ये ओवरऑल इनका प्रोसेस होता है। अब सेशन को एंड करता हूं एंड एंड करते समय आप सभी को इन्फॉर्म करना चाहूँगा, ऐसे वेरियस अदर स्कूल एंट्रेंस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन हमारे चैनल पे रेगुलर बेसिस पे अपलोड की जाती है। अगर आप उन सभी को देखना चाहते हैं तो हमें वेरियस प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हैं। एंड अगर अभी भी कोई डाउट या कोई क्वेरी आपके मन में है तो डेफिनेटली नीचे कमेंट सेक्शन खुला है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। विद इन 24 आवर्स आपके सभी डाउट एंड क्वेरीज को रिजॉल्व किया जाएगा। एंड अगर आप हमारे साथ जुड़कर Online Classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो 7737653468 पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।